हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टू आवर चैनल तूड़े इन इस वीडियो वी विल डिसकस एससी एम्टेस एग्जाम 2024 कोश्चन ओफ 14 अक्टूबर थार्ड शीफ सेकें सीफ और फार्स शीफ यानि ओल शीफ कोश्चन इन इंग्लिस लेंगवज ओफ जिकें जीएस छोड़ देंगे कुछ से रिडाउट कर लिजेगा पीडिएफ लेकर इसका जो पीडिएफ है आपको टेलग्राम चैनल पर मिल जाएगा तो वहां से जाइन होके इसका पीडिएफ लेकर आप रिडाउट कर सकते हैं एक्ट्रा फेक्स को या और भी कोश्चन को तो चलिए फिल वीडियो को शुरू करते हैं हमारा जो फर्स्ट कोश्चन है कि वाट इस दा प्लेस वेर दा ड्यूटी रिसाइट इन दा टेंपल कॉल्ड गरवागीरा जो कि आपका राइटेंस हो जाएगा एकोडिंग टू ऑप्शन तो देखे जिएगा को ऑप्शन में दिया गया हुआ नेक्स्ट कोश्चन है आपका समा चकेवा ट्रेडिशनल फेस्टिवाज इस रिलेटेट तो वीच ओव दा फ्लोइंग एस्टेव तो बिहार जो कि आपका राइटेंस हो जाएगा समा चकेवाई जब फेस्टिवाल सेलिविए इन अधार चलिए नेक्स्ट कोश्चन के और बढ़ते हैं नेक्स आपका दो एक्टमिक साइज ओफ एन अटम एज वी मूव फ्रॉम दे लेफ टो राइट इन पीरियाद ऑफ दे मोडन पीरिडिक टेबल तो आपका डिक्रीज होता है तो डिक्रीज जो कि आपका राइट एंसर हो जाएगा पाकी एक्साफ एक्स सुप्रीम कोट गोट फाइब न्यू जजज ओन फेबरारी सिक्स इंक्रीजिंग इट जुडिशियल एस्टेंट तो थर्टी से थर्टी सिक्स बोलने सोरी थर्टी टू तो अगर पुछा होगा तो कितना जज तो आपका फाइब न्यू जज जो कि एपॉइंटमेंट किया है था वहीं आपका थर्टी टू जो कि टोटल हो गया था चलिए नेक्स को सने हुआज द ऑथर ऑफ द बूक रूल ओफ ला तो टॉम विंगम जो कि आपका राइट एंसर हो जाएंगे नेक्स को सन के और परते नेक्स आपका माई कंट्री माई लाइफ इज ऑटो बाइग् इन विछ ए तो टूटाउजन सिक्स्टी जो कि आपका राइट एंसर हो जाएगा इसी एर में जो कि आपका जीते थे चलिए नेक्स को सने का वू सजेस्टेड टेड यूरी रिलेटेड इप एमपलाइमेंट तो थेओरी रिलेटेड तो इमप्यूरीरी रिलेटेड वास वैं वाज़ लाहूर के साइओं बीट्वी इंडिया पाकिस्तन तो 1999 जो के आपका राइटेंस हो जाए गा इस एंगे सान क्या गया था तो राइटा राम शमाजवास फांड़ेट वाइओं तो डाज़ाराम महन राइक जोर जोकी फांड क्या गया था अब तो आपका इन 1828 म में चलिए नेक्स कोशन के और बरते नेक्स आपका एकोडिंग टू मल्टी डाइमेश्टर इंडेक्स नंबर ओफ पूर्स पीपल इन इंडिया इन 2020 तो आपका 27.91 परसेंट जो क्या आपका था तो राइट एंसर 27.91 परसेंट हो जाएगा हाऊ मPC नेक्स कोशना आपका डिकम्पोजरव इस सिस्टम इस तो डिकम्पोजर की बात कर लें इनदए इको सिस्टम सच एज बेक्टेरिया एंड फंगी डिकम्पोज डेड और डिनिक मेटर चलिए नेक्स पोस्टन के बारते नेक्स आपका दफे व्ल्ड फेमर्स इंटरनेशनल सेंड आर्ट फेस्टिवल विल बी हेल्ड इन डिसंबर 2020 टू एड़ चंद्रभाग वीजिन ओडि विजजन उसेज iki द मोर ग्राउंड वाटर को तो एक्रीग एकलेटर सेक्टरों के आपका राइट अशेंचो हाज गया होगा इकल्चय एकशिक्टर अजा इने डिया ग Therebok उ 2 एकषये फिर नेक्स पोर्टेमर्ट पर था नेक्स एफ अबलेग पार चोज़ बैक्वडिल क् legislative list जो कि आपका पुछा गया होगा तो union list, state list and the third list is concurrent list जो कि आपका right answer हो जाएगा ये तिनों जो कि आपका list है चलिए next question क्यों परते हैं next आपका the white paper of Niti Aayog is related to which mission तो अटल innovation mission जो कि आपका right answer हो जाएगा the white paper of Niti Aayog is related to portal innovation mission चलिए next question है आपका who wrote bone of cotton weaver are scattered तो this line is from the poem of Soryzni Naidu, Soryzni Naidu जो कि आपका right answer हो जाएगा चलिए next question क्यों परते हैं next आपका which of the flowing crops takes about one year to grow तो sugarcane जो कि आपका right answer हो जाएगा एक sugarcane जो कि आपका right answer हो जाएगा नेक्स है आपका where is the दूद्सागर false located तो गोवा में located है तो गोवा जो कि आपका right answer हो जाएगा दूद्सागर false चलिए next आपका who introduced coin name तंक तंका एंड जेतल तो आपका इल्टूत्मिश जो कि आपका right answer हो जाएगा वो इंट्रोड्यूश किया था आपका आपका right answer हो जाएगा नेक्स है आपका what does chapter six of indian constitution related to तो इस्टेट यानि राज्स ती रिलेटेद है तो आपका आपका right answer हो जाएगा next question के और परते नेक्स आपका which article of indian constitution related to census तो आपका आपका आटिकल 226 जो कि आपका related है 246 तो आपका 246 जो कि आपका right answer हो जाएगा next आपका what is the presence of iodine in fat and wild called the presence of iodine and fat and wild called iodine number तो आपका iodine number जो कि right answer हो जाएगा next question आपसे पूछा था कि beach statement is incorrect तो यह चार statement जिया गया था पूछा गया था आपका कि कौन सा गलत है तो evaporation causes cooling तो यह right statement है boiling is a bulk phenomenon यह भी right statement है boiling and evaporation are bulk phenomenon जो कि यह incorrect है आपका evaporation is a surface phenomenon जो कि यह भी right statement है आपका तो option number C जो कि आपका statement wrong है चलिए next question है next आपका the total number of organism of of a species per unit area and per unit time is called population density का आजाता है तो आपका population density जो कि राइट एंसर हो जाएगा next question है आपका which region is free from earthquake तो the region free from earthquake is western घाट तो western घाट जो कि आपका राइट एंसर हो जाएगा next आपका who has been reappointment as the chairperson of the armed force tribunal in 2023 तो जश्टिस राजेंद्र मोहन has been reappointment as the chairperson of armed force tribunal in 2023 तो आपका राजेंद्र मोहन मेनन राजेंद्र मेनन सोरी तो आपका राइट एंसर हो जाएगा next चलिये next आपका how many sanctum यानि scantrum are there in the jain वस्टी temple तो the jain वस्टी temple is Lakundi has one sanctum यानि sanctum the temple faces east and consist of sanctum and sanctum एंट्रेलिया अक्लोज नवरंगा एंड ओपन पिलेर मंडपा जो कि आपका वन जो की राइट एंसर हो जाएगा next आपका which festival is celebrated five days after the end of दिवाली तो भाईदू जो कि आपका राइट एंसर हो जाएगा तो next question आपका आत्म निर्वर नारी योजनावाज लॉंच वाई वीच स्टेट तो आज साम के द्वारा लॉंच किया गया था तो आज साम जो की राइट एंसर हो जाएगा next आपका which two countries were separated in 1947 तो इंडिया और पाकिस्तान जो की आपका राइट एंसर हो जाएगा जो कि में 247 में separate हुआ था next आपका which of the flowing classical dance form is inscribed on the gopuram of the चिंदाम्रम temple तो भारत नाटियम जो की आपका राइट एंसर हो जाएगा चलिए next question आपका Selukash Nikotar was a contemporary of whom तो Selukash Nikotar was a contemporary of the Indian empire चंदगुप्त मोरे तो चंदगुप्त मोरे का जो की आपका था आपका राइट एंसर हो जाएगा next आपका what is the formula of population density तो in this formula dp is the population density n is the number of the individual in the population and a is the area तो आपका एंड भाई जो कि आपका राइट एंसर हो जाएगा चलिए next question आपका which is the most are nice city तो टामिल नाडू जो कि आपका राइट एंसर हो जाएगा 15 तो मांसूर रेन ओकर स्मेलनी इन मत्परदेश शतिशगर जानकन विहार आफ्टर जून 15 चलिए next question the height of the stupa a stups in cricket तो आपका height पुछा था तो 28 inches जो कि आपका height होता है तो 28 inches जो कि आपका राइट एंसर हो जाएगा चलिए next question is who has written the book cricket my style तो कपील देव जो कि आपका राइट एंसर हो जाएगा next question is this family is associated with which sport तो hockey जो कि आपका राइट एंसर हो जाएगा तो यह family next question आपका पुछा गया था related to permanent settlement से जो कि आपका एक question पुछा गया था तो the permanent settlement of Bengal was implemented in 1793 by East India Company added by the Governor General Lord Carnivalis चलिए next question is which ruler introduced the market control system तोलर दिन खिल जो कि आपका right answer हो जाएगा तो यह है question जो कि आपका second और third shift में पुछा गया तो आप चलिए first shift के question को भी discuss कर लेते हैं तो first question है कि Anita Sanma received the second night of January about 2040 of which dance तो सतरिया नित के लिए जो कि मिला था तो सतरिया नित जो कि आपका right answer हो जाएगा next question है आपका who was the author of book period कथा course तो horizon जो कि आपका right answer हो जाएगा next है आपका which record breaking Olympian autobiography is titled we need the surface my story तो Michael Phelps जो कि आपका right answer हो जाएगा नेक्स आपका सोनल मांची is related to which dance style तो भारत नाट्यम और डीसी के लिए जाना जाता है तो आपका भारत नाट्यम और डीसी राइटेंसर हो जाएगा नेक्स आपका भावनात मेला इस हेल इन विच अवद फ्लोइंग इस्टेट तो गुजराज जो कि आपका right answer हो जाएगा next है आपका where does the mahananda river originated तो महालदी राम mountain से जो कि आपका originate होता है तो महालदी राम mountain जो कि आपका right answer हो जो कि आपका दार्जलिंग district of west बंगल में पढ़ता है चलिए next आपका which is the traditional spot of India तो खबड़ी जो कि आपका है तो कबड़ी जो कि आपका right answer हो जाएगा option के recording वहीं बात करें सब traditional spot of India की तो कबड़ी चेस खोको बेशनिंग गिली डंडा अर्क्री गदा एशनेक लीडर पित्थू रस्ता जो कि आपका traditional spot है चलिए next है आपका in which of the flowing state did the mopla rebellion take place तो केरला से तो केरला से जो कि आपका right answer हो जाएगा next question है आपका जालोई जा primary associated with तो पुर्तु करूम में जो कि आपका right answer हो जाएगा next आपका according to census a literate person is one who तो जो कि आपका literate person किसे कहा जाता है तो for the 2011 census a person aged 7 years or above who can read and write in any language with understanding is considered as a literate तो लिटरेट का आपका यह जो कि definition रहा बाकी देखिए यहां तक जो कि आपका first second third all shift का जो कि discuss हो गया जिक्के के जितने भी question हमें मिले थे बाकी जो लोग भी हमारे दुआ एक topic wise प्रियास book जो कि आपका launch किया गया है वो खरीदना चाहते हैं तो आप लोग खरीच सकते हैं बाकी demo आप लोग WhatsApp से भी प्राप कर सकते हैं बाकी यहां भी दिया गया है जो कि आपका ऐसा रहेगा बाकी आप आप WhatsApp से भी message करके इसको buy कर सकते हैं 40 plus topic जो कि add किया गया है आपका GKGS topic से MTS से related अब बाकी तो आप लोग message कर लीजेगा यहां description box में link दिया गया होगा तो चलिए फिर मिलते हैं next केसी और वीडियो में तब तक कि लिए जैहिंज जै भारत